हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं finolex Cables की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो finolex Cables में आप देखोगे यहाँ पे वॉल्यूम स्पर्ट देखने को मिल रहा है दो दिन से। कल माइनर पुल बैक था, या फिर आप इसे रीटेस्टिंग भी कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे स्टॉक ने चैनल का ब्रेकआउट दिया और यहाँ पे एक रीटेस्टिंग भी हुई, उसके बाद तेजी के साथ स्टॉक ऊपर निकल गया। तो यहाँ सारी चीज़ें स्टॉक में सही चल रही हैं, जैसी फॉर्मेशन बननी चाहिए वो सारी फॉर्मेशन काम करती हुई नजर आ रही है। अब इंपॉर्टेंट है कि स्टॉक भाग क्यों रहा है इतनी तेजी से। यहाँ पे आप देखें तो स्टॉक के नतीजे रहे थे कल, और यहाँ पे Jefferies adjust Finolex cable price target to thirteen ninety from twelve thirty। तो यहाँ पे कीप सेट बाय की रिकमेंडेशन है फ्रॉम जेफरीज, और यहाँ पे टारगेट भी बढ़ा दिए 1390 के आसपास। और आज देखें तो स्टॉक में जो हाई देखने को मिला है 1363 के आसपास रहा, ऊपर प्रॉफिट बुकिंग भी हुई है तो 1283 के आसपास क्लोजिंग हो गई। नेक्स्ट सेशन में क्या होता है वो समझ लेते हैं। और यहाँ पे आप देखें उसके पहले एक नज़र डालते हैं इसके क्वार्टरली रिजल्ट पे। मार्च क्वार्टर में था जो 24 का, वो उसमें 1401 CR की सेल्स रही हैं, और लास्ट टाइम सिमिलर अपने 23 के क्वार्टर में मार्च में ही 1224 CR की सेल्स थी। तो यहाँ इजाफा हुआ है। एक्सपेंसेस एज इट इज चले, जैसी सेल्स बढ़ी वैसे एक्सपेंसेस बढ़े। 1242 CR के रहे लास्ट टाइम, ये अपने 1077 CR के थे। इसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट 159 CR का, लास्ट टाइम 148 CR का था। अदर इनकम इस बार 50 CR हुई बढ़ के, लास्ट टाइम 42 CR थी। इंटरेस्ट सिमिलर है, डेप्रिसिएशन इस बार 12 CR का रहा, लास्ट टाइम 15 थी। इसके बाद प्रॉफिट बिफोर टैक्स आता है 196 CR का, और लास्ट टाइम ये था 174 CR। नेट प्रॉफिट आता है 146 CR का, लास्ट टाइम ये था 135 CR। EPS में थोड़ा सा इजाफा हुआ, 9.56 का हो गया, लास्ट टाइम ये 8.80 का था। इन्वेस्टर्स की बात कर लें तो यहाँ पे आप देखें अपने प्रमोटर्स जो है वो इंटैक्ट हैं एज इट इज़ हमेशा से, और यहाँ पे 35.92 पे प्रमोटर्स इंटैक्ट हैं। FII ने अपने थोड़े से डेटा स्टेक बढ़ाए हैं, 11.58% हो गए बढ़ के, और साथ ही साथ DI ने हल्के से कम किए, 15.87 हो गए, लास्ट टाइम ये 15.93% था। तो यहाँ पे सारी चीज़ें सही दिख रही हैं finolex Cables में। ROC आप देखें तो 20 के करीब पहुंच रहा है, जो कि अच्छा माना जाता है इंडिया में। यहाँ पे 19 का ROC हो गया। क्वार्टरली प्रॉफिट ग्रोथ 8% के आसपास आ रही है। अब बात आती है स्टॉक कहाँ तक जाएगा वो देखते हैं। नेक्स्ट सेशन में जो आप देखें तो स्टॉक में तेज़ी पकड़ेगा तो 1363 के आसपास अपन को एक हर्डल फिर से देखने को मिलेगा, और ये उस दिन का टारगेट रहेगा, क्योंकि आज आप देखें स्टॉक में क्लोजिंग हुई और हाई जो आज का दिया वो नेक्स्ट टारगेट अपना बड़ा टारगेट वही होगा। इसके पहले स्टॉक में एक छोटी मोटी रिवर्सल देखने को मिलेगी 1300 पे, क्योंकि ये साइकोलॉजिकल लेवल आता है, और इसके बाद इसी चैनल में दो साइकोलॉजिकल लेवल रहेंगे जहां पे स्टॉक थोड़े थोड़े रिवर्स देखने को मिलेंगे, 1350 और ये। तो ये बड़ा टारगेट यहाँ पे 1363 आता है, उसके बीच में आता है 1350 और 1300। आई होप ये क्लियर होगा। इसके बाद जो बड़ा इंपॉर्टेंट टारगेट है वो है 1400, और डेफिनेटली यहाँ पे 1400 के बाद भी स्टॉक जाएगा, 1500 के आंकड़े भी दिखाएगा, क्योंकि नतीजे अच्छे रहे।
यहाँ पे ब्रेकआउट भी हुआ है, सस्टेन भी कर गया, रिटेस्टिंग भी हो गई, सारी चीज़ें सही हुई हैं, परफेक्ट चल रहा है स्टॉक। और यहाँ पे तीन दिन के सेशन में आप देखें स्टॉक में कितनी ज़्यादा तेज़ी रही है कि finolex Cables यहाँ से भाग के थर्टी वन परसेंट के रिटर्न दे चुका है टू डेज़ में। तो यहाँ पे सारी चीज़ें सही चल रही हैं, अल्टीमेट चलते हुए नजर आ रहा है स्टॉक अपन को। ई एम एस की बात कर लें तो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट ट्वेंटी डेज़ का ऑलरेडी हैगा, टू हंड्रेड डे ई एम ए पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट पहले बनते हुए आए, बट यहाँ पे ट्वेंटी डे को फॉलो ज़्यादा करते हुए नजर आ रहा है। कुछ दिनों से ट्वेंटी डे को अगर आप देख लें तो कुछ ये आकलन चल रहे हैं ट्वेंटी डे के, और इसी के साथ स्टॉक में तेज़ी देखने को मिली। तो आई होप यहाँ पे finolex Cables के ऊपर के टारगेट्स तो क्लियर होंगे, सारी चीज़ें क्लियर हैं, रिजल्ट भी क्लियर है। बात आती है सपोर्ट की, तो फर्दर इन द लाइन अगर माइनर पुल बैक रहता है नेक्स्ट सेशन में, थोड़ा अनस्टेबिलिटी देखने को मिलती है, तो यहाँ पे बारह सौ पचास पर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट होगा और इसके बाद जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट होगा वो रहेगा अपना ट्वेल्व ट्वेंटी फाइव पे। साइकोलॉजिकल टू साइकोलॉजिकल लेवल, इसके नीचे नहीं जाएगा स्टॉक किसी हालत में। तो ये कुछ अपने सपोर्ट रहेंगे और ये ऊपर के रेजिस्टेंस। आई होप यहाँ पे finolex Cables क्लियर होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.